कहा जाता है कि भले ही अब मुलायम सिंग यादो समाजवादी पार्टी के राष्ट्रिय अध्यक्ष ना रहे हो लेकिन संरक्षक के तौर पर आज भी पार्टी कारिकरता उन्हें अपना भगवान मानते हैं यही नहीं शियुपाल भले ही सपा से अलग हो गए हो लेकिन उनकी पार्टी के कारिकरता भी मुलायम का बहुत सम्मान करते हैं मगर कहते हैं ना कि वक्त बदलते देर नहीं लगती है और लगता है कि अब मुलायम सिंग का समय बदल गया है तब ही तो जब वो शियुपाल की जनाक्रोश रैली में पहुचे तो लगाता सपा का गुरगान करते रहे मंचपल उम्र का तकाजा हो सकता है कि मुलायम भूल गए हो कि वो शियुपाल की पार्टी रैली में है ना की सपा की और मुलायम लगातार बोलते रहे जिसका नतीजा ये हुआ कि शियुपाल समर्थकों को गुसा आ गया और फिर मुलायम के खिलाफ हुंतिंग करते रहे पहले तो मुलायम कुछ नहीं बोले मगर फिर उन्होंने मंच से गुसा उतारा कि जो लोग उन्हें सुनना नहीं चाहते हैं वो कभी नेता नहीं बन सकते हैं साथी उन्होंने कहा कि वो सभी लोग उनकी सभा में ना आएं जो कि उनकी बातों को अंसुना कर रहे हैं मुलायम ने कहा उन्हें सुनने वाले बहुत लोग हैं मगर एक बात ये भी रही कि शिवपाल भी अपने भाई के लिए कारिकरताओं से कुछ नहीं बोले यानि कि उन्हें भी भाईया का सपा के बारे में बात करना अच्छा नहीं लगा है जिस तहां मुलायम को ये अपील करनी पड़ी और फिर भी लोग नहीं माने उस्ते तो ये अंदाजा लगाया जा रहा है कि अब सपा संरक्षक मुलायम सिंग के अच्छे दिन समाप हो चले है SPN 9 Newsroom की रिपोर्ट